लाइक, शेर, सब्सक्राइब कीजिए स्वाद अनुसार को और रेगुलर रेसिपी अपडेट के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस करिए बच्चों को खाना खिलाना बहुत ही मुश्किल है इसलिए इसका हल मैं लेके आजाई हूँ और मैं बनाने वाली हूँ एक हेल्दी, टेस्टी रेसिपी और वो है मुंग डाल का चिला तो चलिए बनाते हैं मुंग डाल का चिला सबसे पहले हम डालेंगे कटा हुआ अद्रक दो हरी मिर्चे मिर्ची आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं उसके बाद हम डालेंगे मुंग की डाल, यह मुंग की डाल मैंने अच्छी से धो के और इसे 3-4 घंटे के लिए भिगो के रखा हुआ है और इससे ग्राइंड कर लेते हैं अब इससे बिना पानी के ग्राइंड कर लेंगे थोड़ा अब डालेंगे हलका सा पानी इसे एकदम माही नहीं पीसना इसे थोड़ा दरदरा रहना चाहिए इसे एक बार और घुमा लेते हैं मिक्सी में दाल अच्छे से पिस चुकी है अब इसे एक बोल में निकालते हैं इसमें से हलका सा पानी डालेंगे अब इस बैटल में हम सारे सुके मसाले डालेंगे सबसे पहले जाएगा नमक थोड़ी सी हल्दी थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर मिर्ची अब ध्यान से डाले क्योंकि इसमें हम अल्रेडी हरी मिर्चे डाल चुके हैं इसे अब हम अच्छे से मिला लेंगे अब मैंने पैन गरम करने के लिए रख दिया है और अब हम बनाएंगे मूंक दाल का चिला सबसे पहले पैन को ग्रीस कर लेंगे इसे एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे आप देख सकते हैं बैटर बहुत पतला भी नहीं है और बहुत मूटा भी नहीं है चिले आप अपने हिसाब से बना सकते हैं आपको छोटे बनाने हैं कि आपको बड़े बनाने इसमें डालेंगे थोड़ा सा धनिया पत्त, यह एक साइट से कुक हो गया है, अब हम इसमें डालते हैं थोड़ा सा तेल अब इसे पल्टी करेंगे क्योंकि यह एक साइट से पक चुका है चीला दोनों साइट से पक चुका है अब हम इसे प्लेट में निकालते हैं इसी तरह हम बाकी के चिले भी बना लेते हैं यह रहे मुंगडाल के चिले एक दम तयार, यह बच्चों को बहुत पसंद है आप इसे हरी चटनी या सॉस के साथ उनको सर्फ कीजिए इसे जरूर बनाए और हमें लिख पेजिए कि आपकी रेसिपी कैसे बनी तिल नेक्स ताम गुद्बाइ